Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग के साथ Shelcal HD tablet के बारे में डिस्कस करने वाली हूँ। इसमें जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है वो होता है calcium and vitamin D three. तो यहाँ नाम से क्लियर होता है कि इसको हम लोग supplement की तरह यूज़ करते हैं जब हमारी बॉडी में कैल्शियम या फिर विटामिन डी थ्री का डिफिशियंसी हो जाता है, तब फिर डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। इस टैबलेट को टोरेंट कंपनी मैन्युफैक्चर करती है एंड इसका जो कंपोजिशन होता है उसमें एलिमेंट कैल्शियम 500 mg होता है, कैल्शियम कार्बोनेट 1250 mg होता है एंड विटामिन डी थ्री 250 IU होता है। तो जब भी पेशेंट में ज़्यादा कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है तो उस टाइम डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। हमारे शरीर में बोन्स एंड दांतों को मजबूत रखने के लिए कैल्शियम एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो हमारी बॉडी का जो 99% कैल्शियम होता है वो बोन्स में एंड हमारे टीथ में स्टोर रहता है एंड बचा हुआ 1% कैल्शियम हमारे ब्लड में होता है। तो जब ब्लड में इस कैल्शियम की कमी होने लगती है तो हमारा बॉडी हमारे बोन से एंड टीथ से कैल्शियम लेने लगता है। इस वजह से हमारा टीथ एंड बोन्स वीक होता है। जब बच्चों में रिकेट्स की प्रॉब्लम होती है तो उस समय Shelcal HD tablet दिया जाता है, क्योंकि रिकेट्स में बच्चों का डेवलपमेंट नहीं हो पाता है एंड उसका बोन टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, उसकी वजह से उसके स्पाइन में भी पेन रहता है। तो उस टाइम इसको दिया जाता है ताकि उसको vitamin D three and calcium का supplement मिल सके। जब पेशेंट में ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या होती है तो उस टाइम Shelcal HD दिया जाता है, क्योंकि ऑस्टियोपोरोसिस में बोन्स वीक हो जाती है एंड अर्थराइटिस में भी इसे प्रिस्क्राइब किया जाता है। जो स्टेरॉइड का supplement ज़्यादा लेते हैं तो डॉक्टर उसे भी ये टैबलेट लेने की सलाह देते हैं। एंड यदि कोई पेशेंट एंटी कन्वल्जेंट का टैबलेट ले रहा है यानी कि मिर्गी का ले रहा है तो उसे भी ये टैबलेट दिया जाता है। अब देखते हैं इस टैबलेट लेने के कुछ साइड इफ़ेक्ट। वैसे तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन अगर इसे ज़्यादा मात्रा में लिया जाए तो इसकी वजह से किडनी प्रॉब्लम हो सकती है, इसमें स्टोन बनने का खतरा रहता है एंड इसकी वजह से हार्ट डिजीज़ भी हो सकता है। तो नॉर्मली ऐसे बहुत सारे कंडीशन होते हैं जिनमें कि कैल्शियम की कमी होने का चांस होता है। जैसे कि यदि आप ज़्यादा मात्रा में सॉल्ट कंज्यूम कर रहे हैं या फिर आप ज़्यादा प्रोटीन ले रहे हैं तो उस टाइम भी आपके अंदर कैल्शियम की कमी हो सकती है। या फिर आप प्योर वेजिटेरियन हैं एंड आप दूध या फिर दूध से बने प्रोडक्ट का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो उस टाइम में भी आपके अंदर कैल्शियम की कमी हो सकती है। तो ऐसे कंडीशन में ही डॉक्टर आपको Shelcal HD लेने की सलाह देते हैं।